नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे और मैं फिर आ गई आप लोगों के लिए एक और बहुत ही खूबसूरत क्रोशिया डिज़ाइन लेकर के। और आज हम क्रोशिया और ऊन की मदद से बहुत ही खूबसूरत स्कार्फ बनाएंगे। आज मैं जो आपको स्कार्फ का डिज़ाइन बता रही हूँ तो इसी डिज़ाइन की मदद से पहले मैंने शॉल तैयार किया था, जिसे आप लोगों ने बहुत ही ज़्यादा पसंद किया था। और आज हम उसी डिज़ाइन की मदद से हम स्कार्फ बनाएंगे और इसमें मैंने झालर जो है बहुत ही अलग तरह से बनाया है। और फ्रेंड्स, यहाँ मैंने स्कार्फ जो है एक रंग के ऊन से बनाया है, आप चाहे तो दो रंग के ऊन से भी तैयार कर सकते हैं। और ऊन का जो कलर है आप अपने पसंद के हिसाब से ले सकते हैं। और पूरा स्कार्फ बनने के बाद मैं आपको अच्छे से इसका लंबाई, चौड़ाई, डिज़ाइन, हर चीज़ मैं आपको अच्छे से बताऊंगी ताकि आप आराम से बना सकें। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने ऊन जो है थ्री प्लाई लिया है और क्रोशिया हुक का साइज़ 3.75 mm है। और जितना स्कार्फ का लंबाई चौड़ाई है उसके हिसाब से मुझे टोटल 260 ग्राम ऊन लग गया। और स्कार्फ का जो चौड़ाई है वो 8 इंच है, तो उसी के हिसाब से अभी हम टोटल 53 चैन तैयार करेंगे। अगर आपको 8 इंच से ज़्यादा चौड़ा स्कार्फ बनाना है तो उसी के हिसाब से आप चैन को बढ़ा सकते हैं। साइज़ जो है आप अपने हिसाब से तैयार कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम चैन बनाते जाएंगे। तो 8 इंच के हिसाब से टोटल हमें तिरपन चैन तैयार करना है। तो ये हमारा टोटल 53 चैन तैयार हो गया और इसके बाद हम बॉर्डर बनाएंगे। यहाँ मैंने एक लाइन का बॉर्डर तैयार किया है, तो इसके लिए हम ऊपर से तीन चैन को छोड़कर चौथे वाले चैन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये हमारा चौथा चैन है। क्रूस में फंदा लेंगे, चैन में डालते हुए फंदे को निकालेंगे, फिर से हम फंदा लेंगे, थ्री का टू कर देंगे, फिर से फंदा लेंगे, टू का वन। तो ये हमारा डबल क्रोशिया हो गया। इसी तरीके से हम सभी चैन में डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे। अभी हम बॉर्डर तैयार कर रहे हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ मैंने स्कार्फ में एक लाइन का बॉर्डर बनाया है। अगर आपको ज़्यादा चौड़ा बनाना है तो आप दो या तीन लाइन का बॉर्डर तैयार कर सकते हैं। तो बस इस तरीके से हम डबल क्रोशिया करते हुए लास्ट चैन तक तैयार करेंगे। तो मैं आपको पूरा बना करके अच्छे से दिखाती हूँ।
तो ये हमारा एक लाइन का बॉर्डर तैयार हो गया। अब हम इसके ऊपर डिज़ाइन बनाएंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपको इसके ऊपर इसी तरीके से बॉर्डर बनाना है तो आप किनारे में तीन चैन लीजिएगा और उसके बाद से जितना भी चैन है सभी में डबल क्रोशिया बनाते जाइएगा। तो इसी तरीके से हमें आगे बढ़ाना है। तो अभी हम डिज़ाइन बनाएंगे। तो इसके लिए हम पहले तीन चैन लेंगे, एक, दो और ये तीन। डिज़ाइन को हम इस तरीके से पलट देंगे। यहाँ मैंने दोनों किनारे पर दो दो डबल क्रोशिया रखा है जो हमारा लास्ट तक बनते जाएगा। तो इस तरफ भी हम दो डबल क्रोशिया रखेंगे और इस तरफ भी हम दो डबल क्रोशिया। तो हमने जो तीन चैन बनाया वो हमारा एक डबल क्रोशिया हो गया और इसके बाद वाले चैन में हम एक डबल क्रोशिया निकाल लेंगे। तो ये हमारा दो डबल क्रोशिया तैयार हो गया। और ये जो दो डबल क्रोशिया है ये हमें लास्ट तक बनाते जाना है और इसके बाद हम डिज़ाइन बनाएंगे। अभी हम दो चैन लगाएंगे, ये हमारा एक और ये दो। नीचे से तीन चैन को छोड़कर चौथे वाले चैन में हमें डबल क्रोशिया बनाना है। तो ये हमारा चौथा चैन है, तो इसमें हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर हम इसमें एक चैन लगा देंगे और फिर इसी में हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। डिज़ाइन हमारा इस तरीके से तैयार हो गया। किनारे हमने दो डबल क्रोशिया बनाया। इसके बाद हम नीचे से तीन चैन छोड़ के चौथे वाले चैन में एक डबल क्रोशिया, एक चैन, एक डबल क्रोशिया हमने बनाया और बीच में हमने दो चैन लिया। डिज़ाइन हमारा तीन लाइन में तैयार होगा। अभी हम पहला लाइन तैयार कर रहे हैं। तो इसके बाद हम फिर से यहाँ पर दो चैन लेंगे। पहला लाइन में हमें बस दो चैन ही लेना है। इसके बाद हम नीचे से तीन चैन को छोड़कर चौथे वाले चैन में हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसके बाद हम इसमें दो चैन लगा देंगे, ये हमारा एक और ये दो। तो ये हमारा एक डिज़ाइन जो है तैयार हो गया। ये वाला जो डिज़ाइन है इसी का ऊपर हम डिज़ाइन बनाते जाएंगे और ये हमारा सीधा एक डबल क्रोशिया आगे बढ़ते जाएगा। तो इस तरीके से जो हमने ये डिज़ाइन बनाया है ऐसे ही हमें बनाते जाना है आगे। तो नीचे हम फिर से तीन चैन को छोड़कर चौथे वाले चैन में हम एक डबल क्रोशिया, एक चैन, एक डबल क्रोशिया तैयार करेंगे। तो ये हमारा एक डबल क्रोशिया हो गया। इसके बाद हम एक चैन लगाएंगे और इसी में हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर हम दो चैन लगाएंगे। नीचे से तीन चैन को छोड़कर चौथे वाले चैन में हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे।
इसके बाद हम इसमें दो चैन लगा देंगे और डिज़ाइन हमारा इस तरीके से तैयार हो गया। तो ये हमारा एक भाग तैयार हो गया और इसके बाद ये दूसरा भाग इसी तरीके से हमें बनाते जाना है। डिज़ाइन हमारा तीन लाइन में तैयार होगा। अभी हम पहला लाइन बना रहे हैं तो बस इसी तरीके से हम लास्ट तक बनाते जाएंगे। तो यहाँ पर हम फिर से दो चैन लेंगे, नीचे से तीन चैन छोड़कर चौथे वाले चैन में हम एक डबल क्रोशिया, एक चैन, एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर हम दो चैन लेंगे, नीचे से तीन चैन को छोड़कर चौथे वाले चैन में हम एक डबल क्रोशिया, फिर दो चैन, फिर तीन चैन नीचे से छोड़ के चौथे वाले में हम एक डबल क्रोशिया, एक चैन, एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर हम दो चैन लेंगे, नीचे से तीन चैन छोड़कर चौथे वाले में एक डबल क्रोशिया, फिर हम दो चैन लेंगे, फिर नीचे से हम तीन चैन को छोड़कर चौथे वाले में हम एक डबल क्रोशिया, एक चैन, एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर हम दो चैन लेंगे और नीचे से तीन चैन छोड़ करके एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर हम दो चैन लेंगे, नीचे से हम तीन चैन छोड़ करके चौथे वाले में हम एक डबल क्रोशिया, एक चैन, एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और इसके बाद हम फिर दो चैन लगा देंगे। फिर हम नीचे से तीन चैन छोड़ करके चौथे और पांचवें वाले चैन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, जो हमारा किनारे का बॉर्डर होगा। तो जैसे हमने शुरू में दो डबल क्रोशिया बनाया था उसी तरीके से हमारा लास्ट में भी दो डबल क्रोशिया तैयार हो जाएगा। और फ्रेंड्स, ये हमारा एक लाइन का डिज़ाइन जो है तैयार हो गया। अब मैं आपको एक बार और अच्छे से बता देती हूँ। तो ये हमारा पूरा एक लाइन का डिज़ाइन तैयार हो गया और इसमें हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, छः डिज़ाइन हमने तैयार किया जो हमारा ऊपर तक आगे बढ़ते जाएगा। अभी हम दूसरा लाइन का डिज़ाइन तैयार करेंगे। तो हम यहाँ पर तीन चैन बनाएंगे जो हमारा एक डबल क्रोशिया होगा। फिर हम डिज़ाइन को पलट देंगे और इसके बाद वाले चैन में हम एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो टोटल हमारा दो डबल क्रोशिया हो जाएगा और किनारे का हमारा बॉर्डर तैयार हो गया। इसके बाद हम इसमें डिज़ाइन बनाएंगे। तो यहाँ नीचे हमने दो चैन बनाया था, तो अभी हम एक चैन बनाएंगे और यहाँ पर इसके बीचों बीच हम दो डबल क्रोशिया, एक चैन, दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये हमारा दो डबल क्रोशिया हो गया, फिर एक चैन और इसके बाद हम इसमें दो डबल क्रोशिया बना देंगे। ये हमारा एक हो गया और ये दो। इसके बाद इसमें हम एक चैन लगा देंगे और ये जो हमने एक डबल क्रोशिया नीचे बनाया था तो ठीक इसके ऊपर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो बस इसी तरीके से इस लाइन में हम बस एक चैन करते हुए डिज़ाइन को हमें तैयार करना है और हमारा दूसरा लाइन जो है तैयार हो जाएगा।
तो एक डिज़ाइन हमारा तैयार हो गया और इसी तरीके से हम बनाते जाएंगे। इस लाइन में टोटल हमारा छः डिज़ाइन है, तो एक हमारा तैयार हो गया। इसके बाद हम दूसरा बनाएंगे। तो अभी हम फिर से यहाँ पर एक चैन लेंगे और इसके बीच में हम दो डबल क्रोशिया, एक चैन, दो डबल क्रोशिया तैयार कर लेंगे, जैसे कि हमने पहला भाग में किया था। तो ये हमारा एक डबल क्रोशिया हो गया और ये दो। इसके बाद हम एक चैन लगा देंगे। इसके बाद डबल क्रोशिया के ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर हम एक चैन लगा देंगे। तो बस ऐसे ही हमें लास्ट तक पूरा बनाना है। तो ये देखिए, ये मैंने पूरा लास्ट तक डिज़ाइन को तैयार कर लिया। नीचे हमने दो चैन से डिज़ाइन बनाया, फिर दूसरा लाइन में हमने एक चैन से डिज़ाइन बनाया और इसके बाद हम यहाँ पर फिर से हम एक चैन लगा देंगे और दो डबल क्रोशिया के ऊपर हम फिर से दो डबल क्रोशिया तैयार कर लेंगे। तो ये हमारा पहला डबल क्रोशिया हो गया। और ये जो हमने किनारे में तीन चैन बनाया था, तो ठीक इसके ऊपर वाले चैन से हम एक डबल क्रोशिया निकाल लेंगे। तो ये हमारा दो लाइन का डिज़ाइन तैयार हो गया। अब हम तीसरा और आखिरी लाइन बनाएंगे। तीन लाइन में हमारा एक डिज़ाइन पूरा तैयार होगा। तो फिर से हम तीन चैन लेंगे और डिज़ाइन को पलट देंगे। डिज़ाइन हमारा इस तरीके से तैयार होगा। इसके बाद हम इसके बीच में काम करेंगे। तो अभी हम पहले यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बना लेते हैं। ये हमने तीन चैन लगा दिया, उसके बाद एक डबल क्रोशिया और ये तीसरे लाइन में हमें चैन नहीं बनाना है, बिना चैन का ही हमें डिज़ाइन बनाना है। तो ये हमारा दो डबल क्रोशिया हो गया। इसके बाद हम यहाँ बीचों बीच सात डबल क्रोशिया बनाएंगे। अभी हमें चैन नहीं लेना है। तो ये हमारा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात, हमारा सात डबल क्रोशिया तैयार हो गया। इसके बाद हम ये जो हमने एक डबल क्रोशिया बनाया, इसके ठीक ऊपर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर हम इसके बीच में सात डबल क्रोशिया तैयार कर लेंगे। तो बस इसी तरीके से हमें लास्ट तक डिज़ाइन को पूरा तैयार करना है। इसके बाद हम एक डबल क्रोशिया बना देंगे। तो बस इसी तरीके से हमारा डिज़ाइन जो है आगे बढ़ते जाएगा। तीन लाइन में हमारा पूरा डिज़ाइन तैयार होगा।
ये हमारा एक, दो और ये तीन, तीन लाइन में हमारा डिज़ाइन तैयार होगा। और इसके बाद हम यहाँ पर ये जो हमने पहला लाइन बनाया था उसे हमें बनाना है, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर पहला, फिर दूसरा, फिर तीसरा, इसी तरीके से हमें लास्ट तक बनाना है। तो अभी हम ये जो तीसरा लाइन है ये पूरा हम बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये मैंने तीसरा लाइन जो है पूरा अच्छे से तैयार कर लिया। अब हम इसके आगे का डिज़ाइन बनाएंगे। तो किनारे जो हमारा दो डबल क्रोशिया है तो ये हम बना लेते हैं और पूरा हमारा तीन लाइन जो है तैयार हो जाएगा। और इसके बाद हम इसके ऊपर बनाएंगे। फ्रेंड्स अभी हमारा डिज़ाइन बनाने का तरीका एक ही रहेगा, मैं आपको थोड़ा सा और बना के बता देती हूँ। तो फिर से हम तीन चैन लेंगे और डिज़ाइन को पलट देंगे और इसके बाद हम एक डबल क्रोशिया बना लेंगे जो हमारा किनारे का बॉर्डर होगा। तो ये हमारा किनारे का बॉर्डर तैयार हो गया। इसके बाद जैसे हमने पहला लाइन बनाया था उसी तरीके से बनाना है, फिर दूसरा, फिर तीसरा। और पहला लाइन में हमने दो चैन लिया था, उसके बाद हमने एक चैन लिया था, फिर इसके ऊपर हमने चैन नहीं लिया था। तो अभी हम दो चैन लेंगे और इसके बाद ये जो हमने सात डबल क्रोशिया बनाया था तो इसके बीचों बीच तीन चैन के बाद चौथे वाले चैन में हम एक डबल क्रोशिया, एक चैन, एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये हमारा एक डबल क्रोशिया हो गया। फिर हम एक चैन लगाएंगे और फिर इसी में हम एक डबल क्रोशिया बना लेंगे और फिर हम इसके बाद फिर से दो चैन लगाएंगे और ये जो हमने एक डबल क्रोशिया बनाया था तो ठीक इसके ऊपर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और इसके बाद हम दो चैन लगा देंगे। और फिर हम यहाँ पर तीन चैन के बाद चौथे वाले चैन में हम एक डबल क्रोशिया, एक चैन, एक डबल क्रोशिया तैयार कर लेंगे। तो बस इसी तरीके से हमें डिज़ाइन को आगे बनाते जाना है। जैसे हमने नीचे पहला वाला लाइन तैयार किया था, ये वाला लाइन उसी तरीके से हमें बनाना है। तो मैं आपको थोड़ा सा और बना करके फिर अच्छे से दिखाती हूँ। तो ये हमारा एक लाइन जो है तैयार हो गया। अब मैं आपको दूसरा लाइन जो है बना के दिखा देती हूँ।
किनारे में हमने तीन चैन और एक डबल क्रोशिया बना लिया। अब हम दूसरा लाइन बनाएंगे जैसे कि हमने नीचे बनाया था। तो अभी हम एक चैन लेंगे जैसे कि हमने नीचे दूसरा लाइन में किया था। और इसके बाद हम यहाँ पर बीचों बीच दो डबल क्रोशिया, एक चैन, दो डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये हमारा एक डबल क्रोशिया हो गया और ये दूसरा। इसके बाद हम एक चैन लगा देंगे। दूसरा लाइन में हमें एक चैन से ही डिज़ाइन तैयार करना है। फिर हम बीच में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चैन। इसके बाद यहाँ पर बीचों बीच हम दो डबल क्रोशिया, एक चैन, दो डबल क्रोशिया तैयार कर लेंगे। तो बस इसी तरीके से हमें दूसरा लाइन पूरा तैयार करना है। जिस तरीके से हमने ये दूसरा लाइन नीचे तैयार किया था उसी तरीके से हमें पूरा लास्ट तक तैयार करना है। और फ्रेंड्स, आप ये डिज़ाइन एक बार ज़रूर बनाइएगा, इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और इसमें स्टिच भी कम है, तो यह आराम से तैयार हो जाता है। तो ये देखिए, ये मैंने लास्ट तक पूरा दूसरा लाइन तैयार कर लिया। अब हम तीसरा लाइन बनाएंगे जिस तरीके से हमने नीचे तैयार किया था, और तीसरा लाइन में हमें चैन नहीं लेना है। तो ये हमारा तीसरा लाइन है। तो अभी हम यहाँ पर बीचों बीच सात डबल क्रोशिया तैयार करेंगे। इसके बाद हम एक डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया तैयार करेंगे। इसके बाद हम फिर से यहाँ पर बीचों बीच सात डबल क्रोशिया तैयार कर लेंगे। तो इसी तरीके से हमें तीसरा लाइन पूरा लास्ट तक तैयार करना है।
तो बस इसी तरीके से आपको जितना लंबा स्कार्फ बनाना है उतना आप बना लीजिए और इसके बाद हम लास्ट का डिज़ाइन बनाएंगे, फिर हम एक लाइन का बॉर्डर बनाएंगे जैसे कि हमने शुरू में बनाया था। और उसके बाद मैं आपको झालर बनाना बताऊंगी। मैंने जो स्कार्फ बनाया है उसका जो लंबाई है वो लगभग 50 इंच है। मैंने बहुत ज़्यादा लंबा नहीं बनाया है, लंबाई जो है आप अपने पसंद के हिसाब से बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने एक तरफ जो है झालर बना लिया है और दूसरे तरफ मैं झालर आपको बना करके बता दूंगी। तो ये मैंने स्कार्फ जो है पूरा तैयार कर लिया है। जितना लंबा हमें स्कार्फ बनाना है पहले हम बना लेंगे और इसके बाद हम लास्ट का डिज़ाइन बनाएंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर जितना लंबा आपको स्कार्फ बनाना है आप बना लीजिए और लास्ट में जैसे हमने पहला लाइन बनाया था वहाँ तक हमें बनाना है और इसके बाद हम बॉर्डर बनाएंगे। तो ये जैसे मैंने यहाँ पर एक लाइन का बॉर्डर बनाया था तो उसी तरीके से हमें एक लाइन का बॉर्डर तैयार करना है। एक लाइन पूरा तैयार होने के बाद हम किनारे में यहाँ पर तीन चैन बनाएंगे और फिर हम डिज़ाइन को पलट देंगे और फिर हम एक और डबल क्रोशिया यहाँ पर तैयार कर लेंगे। तो इस लाइन में बस हमें डबल क्रोशिया ही सभी में तैयार करना है। तो अभी हम यहाँ पर नीचे एक डबल क्रोशिया के ऊपर हम एक डबल क्रोशिया बना लेते हैं। इसके बाद हमने दो चैन बनाया था तो इसमें हम दो डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये हमारा एक डबल क्रोशिया, इसी में हम एक और बना लेते हैं। इसके बाद वाले चैन से हम डबल क्रोशिया निकाल लेंगे। इस लाइन में हमारा जितना भी चैन है उतना हमें डबल क्रोशिया बनाना है। तो इसके बाद हम यहाँ बीचों बीच एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर इसके बाद वाले चैन में हम यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसके बाद हमने दो चैन लगाया था तो यहाँ पर हम दो डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये हमारा एक हो गया। इसके बाद ये दो, फिर नीचे हमारा एक डबल क्रोशिया है तो इसके ऊपर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर इसके बाद हमने दो चैन लिया था तो यहाँ पर हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो बस इसी तरीके से हमें लास्ट तक पूरा बनाते जाना है। तो मैं आपको पूरा लास्ट तक बना करके दिखाती हूँ।
तो ये हमारा लास्ट तक पूरा डिज़ाइन तैयार हो गया। जितना भी चैन था सभी में हमने डबल क्रोशिया तैयार कर लिया। अब हम किनारे का झालर बनाएंगे। झालर का लंबाई जो है वो आप अपने पसंद के हिसाब से ज़्यादा या कम कर सकते हैं और एक लाइन में कितना झालर लगाना है वो भी आप अपने पसंद के हिसाब से ज़्यादा या कम कर सकते हैं। तो चलिए अब हम झालर बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ मैंने दोनों किनारे पर एक एक झालर लगाया है और बीच में ये जो हमने डबल क्रोशिया बनाया है उसके ठीक नीचे मैंने झालर लगाया है। तो एक लाइन में एक तरफ मैंने सात झालर लगाया है। झालर जो है आप अपने पसंद के हिसाब से ज़्यादा या कम कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक बराबर झालर लगाया है, आप चाहे तो छोटा बड़ा करके भी झालर लगा सकते हैं। और साथ ही दो झालर के बीच में कितना दूरी रखना है वो भी आप अपने पसंद के हिसाब से सेट कर सकते हैं। झालर बनाने के लिए सबसे पहले हम चैन बनाएंगे। तो पहले हम दस चैन बनाएंगे। दस चैन के बाद ही हम डिज़ाइन बनाना शुरू करेंगे। तो ये हमारा टोटल दस चैन तैयार हो गया और इसके बाद हम डिज़ाइन बनाएंगे। तो डिज़ाइन बनाने के लिए हमें बीस चैन तैयार करना है। दस चैन के बाद मैं अभी यहाँ पर पिन लगा रही हूँ। पिन लगाने से डिज़ाइन जो है हमें बनाने में थोड़ा आसानी हो जाता है। तो यहाँ पर इस तरीके से मैं पिन लगा दूँगी और अगर आपके पास पिन नहीं है तो आप ऊन का टुकड़ा भी यहाँ बीच में लगा सकते हैं या फिर इसके बिना भी आप डिज़ाइन तैयार कर सकते हैं। और इसके बाद मैं बीस चैन लगा दूँगी और बीस चैन में हमारा डिज़ाइन तैयार होगा। तो ये हमारा बीस चैन तैयार हो गया और इसी चैन में हमें डिज़ाइन बनाना है। तो हम दूसरे वाले चैन से यहाँ से डिज़ाइन बनाना शुरू करेंगे और लास्ट ये जो हमने पिन लगाया था यहाँ तक हम बनाएंगे। यहाँ मैंने बीस चैन में डिज़ाइन बनाया है। अगर आपको डिज़ाइन छोटा या बड़ा करना है तो उसी के हिसाब से आप चैन बना लीजिएगा। तो अभी हम दूसरा चैन से तैयार करेंगे डिज़ाइन। तो दूसरे वाले चैन में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो अभी हमें एक चैन में तीन सिंगल क्रोशिया बनाना है। तो ये हमारा दो हो गया और ये तीन। फिर हम इसके बाद ये जो हमारा दूसरा चैन है इसमें हम फिर से तीन सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ये हमारा एक हो गया, दो और ये तीन। फिर हम इसके बाद वाले चैन में हम तीन सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो बस इसी तरीके से हमें लास्ट वाले चैन तक सभी चैन में तीन सिंगल क्रोशिया तैयार करना है। तो ये हमारा सिंगल क्रोशिया तैयार हो गया। तो ऐसे ही हम सभी चैन में सिंगल क्रोशिया बनाते जाएंगे।
डिज़ाइन हमारा इस तरीके से तैयार होगा। तो मैं आपको पूरा लास्ट चैन तक डिज़ाइन पूरा तैयार करके दिखाती हूँ। हमारा लास्ट चैन तक डिज़ाइन तैयार हो गया और जहाँ हमने पिन लगाया था तो पिन हम निकाल देंगे और यहाँ पर भी हम तीन सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। तीन सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद हम नीचे ये जो हमारा चैन है यहाँ पर हम क्रूस को डालेंगे और ऊन को इस तरीके से निकालते हुए यहाँ पर हम इसे लॉक कर देंगे और इसके बाद हम थोड़ी सी दूरी पर कैंची की मदद से ऊन को कट कर लेंगे। इसके बाद हम ऊन में सुई को डालेंगे और ऊन को हम झालर के अंदर ही जितना हो सके हम अंदर की तरफ कर देंगे ताकि वो बाहर से दिखे ना। और इसके बाद भी अगर ऊन हमारा लंबा है तो उसे हम कट करके निकाल देंगे। इसके बाद हम इसे हल्के हाथों से चारों तरफ से अच्छे से सेट कर देंगे। तो फ्रेंड्स, हमारा सुंदर सा झालर जो है तैयार हो गया और इसके बाद हमें दूसरा झालर बनाना है और दूसरा झालर हमें कैसे स्टार्ट करना है मैं आपको एक बना करके बता देती हूँ। तो ऊन को हमें इस तरीके से जोड़ना है और नीचे जो हमने डबल क्रोशिया बनाया था तो ठीक उसके ऊपर हम ऊन को जोड़ लेंगे और इसके बाद हम टोटल तीस चैन लगा देंगे। और तीस चैन लगाने के बाद पहले हम दस चैन लगा के पिन लगा देंगे, उसके बाद हम बीस चैन बनाएंगे और फिर हम दूसरे वाले चैन से सिंगल क्रोशिया बनाते जाएंगे। एक चैन में हमें तीन सिंगल क्रोशिया बनाना है। तो यहाँ से हम बनाना शुरू करेंगे और लास्ट तक हमें बनाना है। तो बस ऐसे ही हमें ये झालर जो है तैयार करना है। और जो नीचे हमने ये ऊन जोड़ा था तो ये वाला जो ऊन है इसे हम सुई की मदद से पीछे की तरफ हम जितना हो सके अंदर कर लेंगे और अगर थोड़ा सा भी एक्स्ट्रा दिख रहा है तो उसे हम कैंची से कट कर लेंगे। तो इस तरीके से हम पीछे की तरफ हम अंदर कर लेंगे।
और इसके बाद हमारा जो ऊपर का झालर है उसे हम तैयार कर लेंगे। तो बस इसी तरीके से हमें थोड़ी थोड़ी दूरी पर झालर बनाते जाना है। हमारा डिज़ाइन जो है पूरा तैयार हो गया और इसका जो चौड़ाई है वो लगभग आठ इंच है और इसका लंबाई मैंने पचास इंच रखा है। तो लंबाई चौड़ाई आप अपने पसंद के हिसाब से तैयार कर सकते हैं। मैं आपको एक बार और अच्छे से बता देती हूँ। तो डिज़ाइन हमने आठ इंच का बनाया है, उसके हिसाब से छः लाइन का हमारा डिज़ाइन तैयार हो गया और हमने 53 चैन से डिज़ाइन तैयार किया, फिर बॉर्डर बनाया और दोनों किनारे पर हमने दो दो डबल क्रोशिया बनाया जो हमारा पूरा लास्ट तक बन जाएगा। तो बस इस तरीके से हमने पूरा डिज़ाइन सेट कर लिया और फ्रेंड्स आप इसी तरीके से शॉल भी तैयार कर सकते हैं और शॉल का वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है। मैं उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगी और साथ ही कमेंट में भी पिन करके लिख दूंगी। तो आप इसी डिज़ाइन की मदद से शॉल या फिर स्कार्फ आराम से बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप यह डिज़ाइन एक बार ज़रूर बनाइए और आपको यह डिज़ाइन कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट में लिखिए। मिलते हैं हम फिर एक नए डिज़ाइन के साथ। Thank you.